अस्सलाम वालेकुम। आज मैं GOOSE BERRY ka JAM बना रही हूँ। बहुत टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी होता है। GOOSE BERRY का जिसे आंवला भी कहते हैं, तो इसका मुरब्बा तो लोग बनाते ही हैं। आज मैंने इसका जैम बनाया। 500 ग्राम्स मैंने GOOSE BERRY लिया है और ये देखें मैं मार्केट से लाई थी, 2-3 दिन फ्रिज में रह गया तो इसका कलर चेंज हो गया। इसमें मैंने तकरीबन 1 लीटर पानी डाला है और इसको मैंने चूल्हे पर रखा है बॉयल होने के लिए। अभी मैंने इसको फुल फ्लेम पे रखा है, ये गल गया। अब इसको मैं चूल्हे से हटा लूँगी और इसको पानी से मैंने निकाल लिया है, इसके पानी को फेंकना नहीं है। ये देखो बिल्कुल अच्छे से ये गल गया है। और इस GOOSE BERRY का मैं सारे का सीड्स निकाल लूँगी। सीड्स निकालने के बाद फिर से उसी पानी में मैंने इसको भी डाल दिया है और इसको मैं ब्लेंडर में डालकर बारीक पेस्ट बनाऊँगी इसका। पानी इसका बिल्कुल नहीं फेंकना है। जो भी पानी इसमें पकने के बाद, बॉयल होने के बाद बचेगा, उसी में इसका पेस्ट बनाना है। बहुत इजी है बनाना और बहुत जल्दी ये बन जाता है। और ये 300 ग्राम्स मैंने शुगर लिया है, क्योंकि 500 ग्राम्स GOOSE BERRY था तो उसका सीड भी निकल जाएगा तो वो कम हो जाएगा। शुगर मैंने 300 ग्राम्स लिया है। और इसमें मैं डालूँगी लेमन जूस और ये है काला नमक, 1/4 टी स्पून तकरीबन मैं डालूँगी। Lemon juice 2 table spoon use करूँ करना है इसमें। और हाफ़ टी स्पून मैंने लिया है रोस्टेड क्यूमिन पाउडर, मतलब सफ़ेद ज़ीरा का को रोस्ट करके उसका मैंने पाउडर बना लिया था। ये भी मैंने बिल्कुल फ्रेश बनाया है, इसकी बड़ी अच्छी से खुशबू होती है फ्रेश की। और ये शुगर है। और ये जो GOOSE BERRY का मैंने पेस्ट बनाया था उसको एक स्ट्रेनर में मैंने इसको लेके अच्छी तरीके से छान लूँगी, क्योंकि इसके अंदर मैं एक थ्रेड जैसा निकलेगा, वो नहीं डालना है जैम में, ये इसको फेंक देना है। और रमज़ान में इसको बना कर रख लें फ्रिज में तो सहर में ये काम आ सकता है। अब एक पतीली को मैंने चूल्हे पर रखा और उसमें फिर से इस पेस्ट को, GOOSE BERRY के पेस्ट को मैंने इसमें डाला है। और अभी भी फुल फ्लेम पे ही चूल्हा मैंने कर दिया है।
बिल्कुल स्मूथ सा पेस्ट ये हमारा बना है। और ये इस पर शुगर चला गया। वैसे GOOSE BERRY तो बहुत फ़ायदे की चीज़ है। गूगल पर सर्च करें तो सब पता चल जाता है, हर कुछ गूगल पे ही मालूम हो जाता है लोगों को किसके क्या फ़ायदे हैं। अब विंटर में ये होता है तो इसकी चटनी हम लोग खूब बनाकर खाते हैं। बच्चे वैसे चटनी नहीं खाना पसंद करते हैं तो बच्चों को ये जैम बना कर देना चाहिए। अच्छा, इसके ऊपर ये जब मैंने शुगर डाला, शुगर मेल्ट हो गया तो उसके बाद ये बिल्कुल फोम जैसा ऊपर में बन गया है। तो इसको सबको रिमूव कर देना है फोम को। और ये अंदर का कलर देखिए कितना प्यारा सा इसका कलर आ गया है। ये मैंने इसके सारा ऊपर का फोम रिमूव कर दिया है और ये जैम का बिल्कुल परफेक्ट कलर अब दिखने लगा है। काला नमक चला गया ये और ये लेमन जूस चला गया, उसके साथ एक सीड भी चला गया, सीड को रिमूव कर लेना है। बिल्कुल थिक थिक सा हो गया है ये अब। और एक बार फिर से मैंने चूल्हे को फुल फ्लेम पे कर दिया है कि ये थोड़ा जल्दी ये और थिक हो जाए, फास्टर हो जाए। इसमें मैंने काला नमक डाला तो उससे बहुत अच्छी सी एक खुशबू आने लगी जैम से। और थोड़ा सा निकाल कर मैं इसको टेस्ट करूँगी कि ये दो मिनट में ठंडा होने के बाद से ये कितना जमता है, कितना थिक हो रहा है ये।
अच्छा इसमें मैंने शुगर कम डाला है तो इसको शुगर वाले भी खा सकते हैं थोड़ा थोड़ा सा वो भी यूज़ कर सकते हैं। और बहुत मज़े का ये जैम हमारा रेडी हो गया है। थिक भी हो गया है और टेस्टी भी हो गया है क्योंकि इसमें मैंने मैंने काला नमक डाला है और लेमन जूस डाला है। और ये अब तकरीबन ये फाइनल स्टेज पे है जैम तो इसमें अब मैं लास्ट में डाल रही हूँ ज़ीरा पाउडर। चूल्हा को मैंने बंद कर दिया है और ये थोड़ी देर के बाद ये ठंडा होने के बाद से ये ऐसा दिख रहा है। इसको एक कांच के कंटेनर में मैं रख रही हूँ, प्लास्टिक में नहीं रखना है इसको। बच्चों को तो ज़रूर ये बनाकर खिलाना चाहिए। बच्चे वैसे आंवला का मुरब्बा नहीं खाते हैं या चटनी नहीं खाते हैं तो ये जैम रोटियों से, पराठों से, बिस्किट में लगा के बच्चों को खिलाना चाहिए। बहुत टेस्टी वाला, बहुत यम्मी वाला ये GOOSE BERRY ka JAM हमारा रेडी हो गया है। सब इसको ज़रूर ट्राई करना। रमज़ान में सब अफ्तार में सैंडविच बनाकर खाना, सहर में इसको खाना, रोटियों के साथ, पराठों के साथ। और ये देखें, ये जो अंदर से धागा निकला था। सब इसको ट्राई करना और बताना कि कैसा लगा ये जैम। चलो सब इंजॉय करो, देखो। अल्लाह हाफिज़।